Political science and PublicAdministration की स्मार्ट स्टडी के लिए सब्सक्राइब करिए मेरा channel PoliticalScienceByDrShipraVarma and hit the bell icon for latest update of my videos. Hello dear friends, मैं डॉक्टर शिप्रा वर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने channel PoliticalScienceByDrShipraVarma में। डियर फ्रेंड्स, आज मैं पॉलिटिकल साइंस के यूनिट सिक्स, आप लोगों ने अगर आप अभी तक सिलेबस नहीं देखा है तो मैंने यूजीसी नेट एग्ज़ाम के सिलेबस और डीएसएसबी पीजीटी एग्ज़ाम के सिलेबस पे अलग से एक वीडियो बनाकर अपने चैनल पे डाला है और उसका लिंक मैं इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे डाल दूंगी, तो आप लोगों, आप लोग वो दोनों, तो अगर आप लोग वो दोनों वीडियो देख लेंगे तो आपको इन दोनों एग्ज़ाम यानी डीएसएसबी पीजीटी एग्ज़ाम और नेट एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में पूरी जानकारी हो जाएगी। तो यूनिट सिक्स जो है वो इंडियन फार, इंडियाज़ Foreign Policy यानी भारत की विदेश नीति से संबंधित भाग है यूनिट सिक्स। तो आज उसी के मैं एमसीक्यूज़ लेकर आई हूँ। तो सबसे पहले आप लोग एक दृष्टि डाल लीजिए यूजीसी नेट के सिलेबस पर जो कि पॉलिटिकल साइंस का है। तो जो फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट है वो राजनीतिक सिद्धांत और राजनीतिक विचारक से संबंधित है। थर्ड यूनिट भारतीय राजनीतिक विचारक से संबंधित है। आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका मैंने पीडीएफ फाइल डाल दिया है अपने टेलीग्राम चैनल पर। फोर्थ यूनिट जो है वो तुलनात्मक राजनीतिक विश्लेषण से संबंधित है। फिफ्थ यूनिट जो है वो अंतर्राष्ट्रीय संबंध से संबंधित है। उसके अंतर्गत ये सारे टॉपिक्स आते हैं जिन्हें आपको कवर करना है। जो सिक्स यूनिट है वो भारत की विदेश नीति से संबंधित है, जिस पे आज मैं वीडियो लेक्चर लेकर आई हूँ और उसके अंतर्गत आपको ये सारे टॉपिक कवर करने हैं। जो इसकी सेवेंथ यूनिट है वो भारत में राजनीतिक संस्थाएं हैं, उनके बारे में आपको अध्ययन करना है। और जो इसकी एट्थ, एट, आठवीं यूनिट है वो भारत में राजनीतिक प्रक्रियाएं जो हैं उनका आपको अध्ययन करना है, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो देखिए, बहुत यूज़फुल वीडियो है आपके लिए। जो नाइन्थ यूनिट है वो लोक प्रशासन से संबंधित है, जिसे इंग्लिश में PublicAdministration भी बोला जाता है और इसके भी वीडियो लेक्चर्स मैंने अपने चैनल पर डाले हैं। और जो दसवीं यूनिट है यानी जो लास्ट यूनिट है वो भारत में शासन विधि तथा लोकनीति से संबंधित है। इसका पीडीएफ फाइल आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। आप लोग चाहें तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन की लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और टेलीग्राम चैनल पर अगर आप PoliticalScienceByDrShipraVarma से नाम से सर्च करेंगे तो आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, तो आप लोग उस पर ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। और उस पर मैंने पॉलिटिकल साइंस की मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ फाइल्स डाल रखी हैं, चाहे वो राजेश मिश्रा की बुक्स की हो पीडीएफ फाइल, चाहे वो बी एल फड़िया की हो, चाहे वो ओपी गोबा की बुक्स हों, तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ फाइल्स मैंने टेलीग्राम चैनल पर जान, डाल दिए हैं, तो आप लोग उसे ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए मेरे टेलीग्राम चैनल को, PoliticalScienceByDrShipraVarma।
तो ये जो मैं मैंने आपको सिलेबस दिखाया सिर्फ इसलिए दिखाया है कि आपको इन दसों यूनिट पे फोकस करना है। किसी एक यूनिट से ही क्वेश्चन नहीं आते हैं, आपके एग्जाम में इन दसों यूनिट से क्वेश्चन आएंगे। किसी यूनिट से पाँच क्वेश्चन, किसी यूनिट से दस क्वेश्चन, किसी यूनिट से पंद्रह क्वेश्चन तक आते हैं। तो आपके लिए ये दसों यूनिट इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग सोचते हैं कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यूनिट से ही क्वेश्चन आते हैं, जो कि पॉलिटिकल थियरी है, इंडियन पॉलिटिकल थियरी और थिंकर्स की ये क्वेश्चंस और वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स के क्वेश्चन आते हैं, तो वो लोग सिर्फ उसी पे फोकस करते हैं, जबकि आपको इन दसों यूनिट पे फोकस करना है। अगर आपको जेआरएफ क्लियर करना है तो आपको इन दसों यूनिट पर फोकस करना है, क्योंकि जेआरएफ क्लियर करने के लिए आपको हाई मेरिट चाहिए और हाई मेरिट तभी आप प्राप्त कर सकते हैं जब आप दसों यूनिट पे फोकस करके उनसे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आंसर को लगाते हैं। तो इसलिए मैं अलग-अलग यूनिट से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स और उनसे उन, उन पे आधारित पे बेस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ लेकर आती रहती हूँ। चैनल पर बहुत सारे वीडियोज़ मैंने डाल भी रखे हैं। हाँ, एक बात और कहना चाहूँगी, अगर आपको मेरी स्पीड ज़्यादा लगती है तो यूट्यूब के सेटिंग है, आप लोग देखिएगा राइट कॉर्नर पर एक डॉट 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 करके बिंदी है, तो horizontal form sorry vertical form में, तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ से आप इसकी स्पीड को भी मैनेज कर सकते हैं। और रेजुलेशन अगर आपकी वन फोर फोर है तो आप उसका रेजुलेशन बढ़ा लीजिए, टू फोर्टी या थ्री सिक्सटी पे कर देंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर वीडियो दिखाई देगा, तो आपकी ये शिकायत भी दूर हो जाएगी। तो आज जो वीडियो लेक्चर वो यूनिट सिक्स का है, भारत की विदेश नीति और भारत की पड़ोसी देशों के साथ संबंध से संबंधित अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं लेकर आपके सामने आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। लास्ट तक देखिएगा वीडियो लेक्चर। तो आपके सामने स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है, भारत की विदेश नीति के मूल सिद्धांत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? आपके ऑप्शन है पहला अनुच्छेद उनचास, पचास, अनुच्छेद इक्यावन और बावन। तो इसका वर्णन अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत किया गया है। भारत की विदेश नीति के मूल सिद्धांतों का जो अनु वर्णन किया गया है वो अनुच्छेद इक्यावन में किया गया है। ठीक है, भाग चार, और ये भाग चार में है। भारत के संविधान के भाग चार के अनुच्छेद इक्यावन में भारत की विदेश नीति के मूल सिद्धांतों का वर्णन किया गया है। ये ये सारे क्वेश्चन आंसर जो आ रहे हैं आपके सामने वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो अंत तक वीडियो को बिना स्किप किए बिना देखिएगा। असली गुटनिरपेक्षता का नारा कब और किस सरकार ने दिया था? आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर अटल बिहारी वाजपेयी ने, उन्नीस सौ छिहत्तर गुलजारी लाल नंदा ने, उन्नीस सौ सतहत्तर मोरारजी देसाई ने और उन्नीस सौ चौरानवे लाल बहादुर शास्त्री ने। असली गुट गुटनिरपेक्षता का नारा कब और किस सरकार ने दिया था? आपके ऑप्शन है, देख लीजिए। क्या ये अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया था? क्या ये उन्नीस सौ छिहत्तर में गुलजारी लाल नंदा ने दिया था? ठीक है, तो आपका ऑप्शन सही है सी, उन्नीस सौ सतहत्तर में मोरारजी देसाई ने असली गुटनिरपेक्षता का नारा दिया था। ठीक है, उन्नीस सौ सतहत्तर में कब दिया था? उन्नीस सौ सतहत्तर में, और किसने दिया था? मोरारजी देसाई ने।
ठीक है, ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अंत तक वीडियो को बिना स्किप किए बिना देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सोवियत शांति मैत्री और सहयोग संधि कब लागू हुई थी? थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैनेज कर लीजिएगा। भारत सोवियत शांति मैत्री और सहयोग संधि कब लागू हुई थी? क्या ये 1971 में लागू हुई थी, 1972 में, 1973 में या 1975 में? ठीक है, तो आप लोग देख लीजिए, तो ये 1971 में लागू हुई थी। ठीक है, 1971 में अगस्त महीने में ये लागू हुई थी। भारत सोवियत शांति और सहयोग संधि 1971 अगस्त में लागू हुई थी। ठीक है, तो इसमें 20 समझौतों पर हस्ताक्षर हुए थे और ये जो भारत सोवियत मैत्री और शांति संधि है उसके तहत अत्यंत महत्वपूर्ण समझौता हुआ था। 20 समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे और जिसके द्वारा हमारी विदेश नीति को मजबूती प्रदान करने की कोशिश की गई थी इस संधि के द्वारा। ठीक है, विदेश नीति क्या होती है आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि किसी भी राष्ट्र की विदेश नीति से क्या तात्पर्य है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, क्वेश्चन फोर, प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? क्या ये मनीला में हुआ था, क्या ये टोक्यो में हुआ था, टोक्यो में, क्या यह नई दिल्ली में हुआ था या क्या ये कोलंबो में हुआ था? क्वेश्चन नंबर फोर है, तो ये हुआ था नई दिल्ली में। प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विदेश नीति आधारित है, क्या ये सैनिक गठबंधन पर आधारित है, क्या गुट निरपेक्षता पर आधारित है, क्या ये तटस्थता पर आधारित है या फिर असहयोग पर आधारित है? देखिए क्या होगा इसका आंसर, तो ये गुट निरपेक्षता पर आधारित है, यानी किसी भी शक्ति गुट में शामिल हुए बिना अपनी स्वतंत्र विदेश नीति का संचालन करना। ठीक है, अपनी स्वतंत्र नीति का संचालन करना किसी भी गुट में शामिल हुए बिना। तो भारत की विदेश नीति गुटनिरपेक्षता के सिद्धांत पर आधारित है और इसका वीडियो लेक्चर में भी मैं बहुत जल्दी लेकर आऊँगी गुटनिरपेक्ष ये संघ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की पूर्वी अवलोकन नीति का लक्ष्य है चीन के साथ घनिष्ठ संबंधों के लिए, जापान के साथ घनिष्ठ संबंधों के लिए, आसियान देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों के लिए या फिर सार्क देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों के लिए। भारत की पूर्व अवलोकन नीति का क्या लक्ष्य है, आपको इसका जवाब देना है। ये सारे क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को स्किप किए बिना अंत तक वीडियो को देखिएगा और पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर से कर दीजिएगा, क्योंकि आपके सुझाव मेरे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। क्वेश्चन देखिए, तो ये है आसियान देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों पर आधारित है। ये सारे वीडियो लेक्चर्स आएंगे आसियान पे भी, तो आप लोग मेरे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस पे मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर्स डालती हूँ जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो भारत की पूर्व अवलोकन नीति का लक्ष्य है आसियान देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों को मजबूत बनाना। ठीक है, आसियान देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों को मजबूत बनाने के लिए भारत की पूर्व अवलोकन नीति का जो लक्ष्य है वो ये था कि आसियान देशों के साथ घनिष्ठ संबंध स्थापित किए गया, किए जाए। और आसियान पे भी मैं वीडियो लेक्चर जल्द ही लेकर आऊँगी अपने अपने चैनल पर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय विदेश नीति एक दिशा की ओर संकेत, एक दिशा संकेत, ये किसकी रचना है? भारतीय विदेश नीति एक दिशा, एक नई दिशा संकेत, ये किसकी रचना है? क्या ये महेंद्र कुमार की रचना है, क्या ये वेद प्रताप वैदिक की रचना है, क्या ये जवाहरलाल नेहरू की रचना है, या फिर बी के कृष्ण मेनन की रचना है? देखिए आप लोग को थोड़ा सा टाइम मैं दे रही हूँ ताकि आप लोग अपने आंसर को चूज कर सकें। तो ये वेद प्रताप वैदिक की रचना है, भारत की विदेश नीति एक नई दिशा संकेत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, भारत की विदेश नीति आधारित है, सॉरी ये फिर से रिपीट हो गया है, तो भारत की विदेश नीति किस पर आधारित है मैं पहले ही बता चुकी हूँ, गुटनिरपेक्षता के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पड़ोसी देशों के प्रति भारत की विदेश नीति आधारित है मुनरो सिद्धांत पर, बंदूक नौका कूटनीति पर, रक्त एवं लौ की नीति पर, या गुजराल सिद्धांत पर। पड़ोसी देशों के प्रति भारत की विदेश नीति किस पर आधारित है? और भारत के पड़ोसी देशों के साथ जो विदेश नीति है उस पर उस पर भी मैं एमसीक्यूज़ इसी इसी वीडियो में लेकर आई हूँ, तो आप लोग अंत तक वीडियो को देखिएगा धैर्य के साथ, ताकि आपका इस टॉपिक से रिलेटेड सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। आप लोग इन सभी एमसीक्यूज़ को देखिए, तो ये आधारित है गुजराल सिद्धांत पर। पड़ोसी देशों के प्रति भारत की विदेश नीति आधारित है गुजराल सिद्धांत पर, यानी ऑप्शन द जो है इसका राइट आंसर है, ठीक है। आप लोग एक बार इस वीडियो देखने के बाद इसको रिवीज रिवीजन ज़रूर से कर दीजिएगा, क्योंकि कर लीजिएगा, क्योंकि इसका रिवीजन कर लेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन के answer tip of the tongue हो जाएंगे, ठीक है। और आपका एग्ज़ाम मोस्ट प्रोबेबली जुलाई के लास्ट वीक या फिर अगस्त में हो सकता है, तो तैयारी करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम एशियाई संबंध सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ था? क्या ये मनीला में आयोजित हुआ था, क्या ये टोक्यो में आयोजित हुआ था, या फिर नई दिल्ली में? तो हो गया है, नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक क्या महात्मा गांधी थे? ठीक है, तो इसका आंसर है डी, पंडित नेहरू। पंडित नेहरू जी पंचशील सिद्धांत के प्रतिपादक थे और 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में इस समझौते पर, इस सिद्धांत को पर मोहर लगा था, ठीक है। पंचशील सिद्धांत पर मोहर हुआ, मोहर लगी थी और उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन पर पंचशील समझौता हुआ था। किसके बीच हुआ था आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आप लोग देखिए और रिवाइज भी कर लीजिएगा, इस वीडियो को दोबारा देखकर रिवाइज भी कर लीजिएगा और आपका ये टॉपिक से रिलेटेड सारे क्वेश्चन जो हैं इस वीडियो में कवर हो जाएंगे। भारत की विदेश नीति और भारत के पड़ोसी देशों के साथ जो विदेश नीति भारत ने अपनाया है वो सारा इसी वीडियो में, इससे संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सारे इसी वीडियो में आपके कवर हो जाएंगे। तो अंत तक धैर्य के साथ वीडियो को देखिएगा, क्योंकि आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं।
मैंने देखा है कि आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं और बीच में से ही वीडियो देख के बंद कर देते हैं, क्योंकि मुझे पता चल जाता है, ठीक है, ये मुझे पता चल जाता है। तो अंत तक वीडियो को देखिए और इसे शेयर भी कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो जो पंचशील सिद्धांत था उसके प्रतिपादक थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और इस पर अंतिम मोहर मोहर कब लगी थी? 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को, ठीक है। सोवियत शांति मैत्री सहयोग संधि कब हुई थी? जो कि बीस वर्षीय संधि थी। ऑप्शन है अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर, अगस्त उन्नीस सौ सत्तर। तो इसका जो सही आंसर है वो है अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर। भारत सोवियत शांति मैत्री सहयोग संधि कब हस्ताक्षरित हुई थी? ये बीस वर्षीय संधि थी, तो यह अगस्त 1971 में हस्ताक्षरित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत अमेरिका परमाणु समझौता किस पर आधारित है या किससे संबंध है? सैनिक परमाणु समझौते पर, नागरिक परमाणु सहयोग से, भारत के परमाणु कार्यक्रम की समाप्ति से या उपरोक्त में से कोई नहीं। भारत अमेरिका जो परमाणु समझौता हुआ था वो किस पर, किससे संबद्ध है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत का जो अमेरिका के साथ परमाणु समझौता हुआ था वो किसके साथ संबंध है, ठीक है। तो ये नागरिक परमाणु सहयोग से संबंधित है। भारत अमेरिका परमाणु समझौता नागरिक परमाणु सहयोग से संबंधित है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आप लोग देख के ही जान गए होंगे कि कितने इंपॉर्टेंट हैं और ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो इस टॉपिक से पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। इस यूनिट से, इस टॉपिक से, भारत की विदेश नीति से पूछे जा सकते हैं। और इसमें एक सौ ती-, एक सौ तेईस महत्वपूर्ण समझौतों पर हस्ताक्षर हुए थे। इसे 130 समझौते के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो भारत अमेरिका परमाणु समझौता किससे संबंधित है? नागरिक परमाणु सहयोग से, ठीक है। आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर इसे दोबारा रिवाइज करके भी देख सकते हैं इस वीडियो को, तो आपको पूरा टिप ऑफ the tongue हो जाएंगे सारे क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेक इन इंडिया भारत सरकार की एक पहल है जिसका प्राथमिक उद्देश्य बहुराष्ट्रीय एवं भारतीय कंपनियों को भारत में अपने उत्पाद बनाने के लिए प्रोत्साहित करना है। यह कार्यक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कब लॉन्च किया था? तो आपके ऑप्शन है 25 दिसंबर 2014, 25 दिसंबर सितंबर 2014, 12 अगस्त 2014 और 11 सितंबर 2014। अगर आप लोग करंट अफेयर्स देखते होंगे तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर से पता होगा। देखिए, आपके लिए इस टॉपिक को समझने के लिए करंट अफेयर भी देखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो 25 सितंबर 2014 को ये समझौता, ये भारत सरकार की पहल पर मेक इन इंडिया नाम का कॉन्सेप्ट लाया गया था, ठीक है, जिसका उद्देश्य था भारत में अपने उत्पाद बनाने के लिए प्रोत्साहित करना, वह राष्ट्रीय एवं भारतीय कंपनियों को भारत में अपने उत्पादन बनाने के लिए प्रोत्साहन करना, प्रोत्साहित करना इस मेक इन इंडिया कॉन्सेप्ट का मेन विज़न था। और ये कब कब लॉन्च किया था प्रधानमंत्री, हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 25 सितंबर 2014 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की विदेश नीति के मूल सिद्धांतों का संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से है, से है?
भारत की विदेश नीति के मूल सिद्धांतों का संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? देखिए, क्वेश्चन को दूसरी तरह से पूछा गया तो अनुच्छेद इक्यावन में किया गया है, आप लोग जानते ही हैं, मैंने पहले ही क्वेश्चन करा दिया है। पंचशील के सिद्धांतों का प्रतिपादन कब भारत व चीन के प्रधानमंत्री ने किया था? उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को मैं पहले ही बता चुकी हूँ। उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को पंचशील के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरारजी सरकार, देसाई सरकार ने असली गुटनिरपेक्षता का नारा कब दिया था? ये क्वेश्चन पहले करा चुकी हूँ, तो 1977 में दिया था। देखिए क्वेश्चन किस कितने तरीके से पूछे जा सकते हैं, यही मैं मेरा ये क्वेश्चन को लाने का ये उद्देश्य है कि क्वेश्चन कई तरीके से पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस्ता नदी जल बंटवारे को लेकर किस पड़ोसी देश के साथ भारत का विवाद है? तीस्ता नदी जल बंटवारे को लेकर किस पड़ोसी देश के साथ भारत का विवाद है? क्या ये नेपाल के साथ है, बांग्लादेश के साथ है, भूटान के साथ है या फिर चीन के साथ है? आप लोग बताइए। देखिए वीडियो को पास करके अपना आंसर भी दिया करिए। तो ये बांग्लादेश के साथ है। तीस्ता नदी जल बंटवारा जो है वो भारत का विवाद है बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में किस देश का जन्म हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में किस देश का जन्म हुआ? क्या ये नेपाल का जन्म हुआ था, भूटान का जन्म हुआ था, बांग्लादेश का जन्म हुआ था या मालदीव का? तो बांग्लादेश का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में बांग्लादेश का जन्म हुआ था, क्योंकि जो पाकिस्तान था वो पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान पे ये बटा हुआ था। तो शिमला में उन्नीस सौ बहत्तर में इसके अंतर्गत समझौता भी हुआ, शिमला समझौता भी हुआ, ठीक है, और इस, इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण सिद्धांत प्रतिपादित किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाकाली संधि किन देशों के बीच हुई थी? महाकाली संधि किन देशों के बीच हुई थी? भारत और नेपाल के बीच, भारत और श्रीलंका के बीच, भारत और पाकिस्तान के बीच या भारत और चीन के बीच? महाकाली संधि किन देशों के बीच हुई थी? वीडियो को पॉज करके आप लोग अपना आंसर भी देते रहिए। देखिए कितने क्वेश्चन के आंसर आप लोग सही सही दे सकते हैं। महाकाली संधि किन देशों के बीच हुई थी? तो ये भारत और नेपाल के बीच हुई थी महाकाली संधि, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, अंत तक वीडियो को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके सक्रिय प्रयासों से भारत पाक नहरी पानी समझौता 1960 में हुआ था? किसके सक्रिय प्रयासों से भारत पाक नहरी पानी समझौता 1960 में हुआ था? सुरक्षा परिषद के प्रयासों से, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रयासों से, या फिर संयुक्त राष्ट्र महासचिव के प्रयास से, या फिर विश्व बैंक के प्रयास से? तो आपको बताना है कि किसके सक्रिय प्रयासों से भारत और पाकिस्तान के मध्य नहरी पानी समझौता 1960 में हुआ था।
ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को पास करिए और इसका आंसर दीजिए। तो ये विश्व बैंक के सहयोग से, सक्रिय प्रयासों से, विश्व बैंक के सक्रिय प्रयासों से भारत और पाकिस्तान के मध्य नहरी पानी समझौता 1960 में हुआ था। कब हुआ था? 1960 में हुआ था। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारत और पाकिस्तान के मध्य नहरी पानी समझौता कब हुआ था? ये हुआ था 1960 में। किसके सहयोगी प्रयास, किसके सक्रिय प्रयासों से यह समझौता हुआ था? तो विश्व बैंक के सक्रिय प्रयासों से यह समझौता हुआ था, जिसके अंतर्गत महत्वपूर्ण सुझाव दिए गए थे। ठीक है, इस समझौते के तहत भारत जो है वो सिंधु प्रणाली की तीन पूर्वी नदियों की का प्रयोग करता है, सिंधु, ब्यास और सतलज। ये ये नदियाँ कौन-कौन सी थी सिंधु प्रणाली की पूर्वी नदियाँ जो थी? रावी, ब्यास और सतलज। इन तीन नदियों का जल भारत प्रयोग करेगा, ये समझौते में कहा गया था। और पाकिस्तान किन नदियों का प्रयोग करेगा नहरी पानी को अनुमति दी गई थी झेलम, चेनाब और सिंध नदियों के प्रयोग की। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, इससे आधारित क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि जो नहरी पा, पानी समझौता हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच, तो उसके अंतर्गत किन किन नदियों के जल का प्रयोग भारत और पाकिस्तान को करने के लिए कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहरू के अनुसार विदेश नीति का आधार क्या है? क्या ये शांति है, क्या यह मित्रता है, या दोनों है, या इनमें से कोई नहीं? नेहरू के अनुसार भारत की विदेश नीति का क्या आधार है? तो ये दोनों ही है, शांति और मित्रता ही नेहरू के अनुसार विदेश नीति के आधार है। जो नेहरू जी ने भारत की विदेश नीति के आधार बताए थे वो शांति और मित्रता दोनों है। जनता पार्टी की सरकार जो कि 1977 से उन्नीस सौ उन्यासी में रही, तो भारत के उस समय विदेश मंत्री कौन थे? लाल कृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी, इंद्र कुमार गुजराल या फिर इंदिरा गांधी। जब जनता पार्टी की सरकार थी 1977 से उन्नीस सौ उन्यासी में, तो उस समय भारत के विदेश मंत्री कौन थे? ऑप्शन देखिए और वीडियो को पास करके आप लोग भी क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करिए। जनता पार्टी की सरकार में भारत के विदेश मंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, स्वर्गीय श्री अटल बिहारी, स्वर्गीय प्रधानमंत्री जो कि भारत के प्रधानमंत्री भी बाद में हुए, अटल बिहारी वाजपेयी थे उस समय भारत के विदेश मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शांति सेना किसके समय श्रीलंका भेजी गई थी? भारतीय शांति सेना को किसके समय श्रीलंका भेजा गया था? आपके ऑप्शन है नेहरू, इंदिरा गांधी, इंद्र कुमार गुजराल और राजीव गांधी। तो इंदिरा गांधी के ये के इंदिरा गांधी के समय भेजी गई थी या फिर इंद्र कुमार गुजराल के समय या फिर राजीव गांधी के समय या फिर नेहरू के समय? तो ये जो सेना भेजी गई थी भारतीय शांति सेना, वो ये राजीव गांधी जी के समय भेजी गई थी। ठीक है, स्वर्गीय राजीव गांधी के समय भारतीय शांति सेना श्रीलंका भेजी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विदेश नीति के संबंध में यह कथन किसने कहा था कि भारत को इस बात की बड़ी चिंता है कि उसकी प्रगति को सामान्य रूप से मानव जाति की उन्नति को संकट में डालने वाला कोई युद्ध नहीं हो।
क्या ये कहा था लाल बहादुर शास्त्री जी ने, क्या फिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी ने, क्या ये के एम पणिक्कर ने कहा था या फिर वी के कृष्ण मेनन ने यह कहा था? भारतीय विदेश नीति के संदर्भ में यह कथन किसका है कि भारत को इस बात की बड़ी चिंता है कि उसकी प्रगति को सामान्य रूप से मानव जाति की उन्नति को संकट में डालने वाला कोई युद्ध नहीं हो। ऑप्शन देख लीजिए, वीडियो को पास करके आप लोग भी क्वेश्चन के आंसर दिया करिए, कमेंट किया करिए कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही सही दिए हैं। ठीक है, मुझे बहुत अच्छा लगेगा जब आप लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे कि आपके कितने क्वेश्चन के आंसर सही हुए हैं। और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य सफल हो। तो ये टिप्पणी थी के एम पणिक्कर जी की। के एम पणिक्कर जी ने ये टिप्पणी किया था कि भारत की इस बात की बड़ी चिंता रहती कि उसकी प्रगति से किसी भी मानव जाति की उन्नति को संकट में डालने वाला कोई युद्ध ना हो। अब जो नेक्स्ट जो ये है आपके सामने जो स्क्रीन पे क्वेश्चन है वो भारत के विदेश पड़ोसी देशों के साथ जो संबंध है उस पर आधारित जो फैक्ट्स हैं, जो क्वेश्चन है वो है आपके सामने। तो पहला क्वेश्चन है, चीन भारत के किस क्षेत्र को विवादित समझता है? अक्साई चीन, सियाचिन ग्लेशियर, तीन बीघा गलियारा या फिर सरकीक क्षेत्र। क्वेश्चन देखिए, वीडियो को पास करिए। तो चीन भारत के किस क्षेत्र को विवादित समझता है? यह है अक्साई चीन का क्षेत्र। ठीक है, इसका सही आंसर क्या है? अक्साई चीन का क्षेत्र। जो तीन फैक्ट्स हैं वो तीन बीघा गलियारा भारत और बांग्लादेश और सियाचिन ग्लेशियर और सरकी क्षेत्र भारत और पाकिस्तान के बीच विवाद का मामला है। भारत का वह प्रधानमंत्री कौन था जिसने चीन की कभी यात्रा नहीं की? राजीव गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और पीवी नरसिम्हा राव। वह कौन से प्रधानमंत्री थे जिसने चीन की कभी भी यात्रा नहीं की है? आपसे ये पूछा जा रहा है। वीडियो को पास करिए, आंसर देने की कोशिश करिए। आप लोग भी कमेंट में अपने आंसर बताइएगा मुझे और बताइएगा कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही हुए। तो इंदिरा गांधी एक ऐसी ही प्रधानमंत्री थी जिन्होंने कभी भी चीन की यात्रा नहीं की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और चीन के बीच में विवाद है। भारत और चीन के बीच में विवाद है तिब्बत विवाद, स्टेपल वीजा विवाद, ब्रह्मपुत्र नदी विवाद या फिर तीनों यानी सभी। भारत और चीन के बीच विवाद है। I think इसका आंसर देना तो आपके लिए इजी होगा अगर आपने भारत की विदेश नीति पढ़ा है तो। ये सभी हैं, भारत और चीन के बीच विवाद के विषय ये तीनों ही हैं। तिब्बत विवाद भी है, स्टेपल वीजा विवाद भी है, ब्रह्मपुत्र नदी विवाद भी है। ठीक है, आप लोग चाहेंगे तो मैं स्टेपल वीजा विवाद क्या था इस पर वीडियो लेक्चर दे दूंगी, अगर कमेंट चाहते हैं तो कमेंट करिएगा। नेक्स्ट है, भारत की विदेश नीति कैसी रही? शांति व सहयोग की, हिंसा की, साम्राज्यवाद की या फिर उपनिवेशवाद की। भारत की विदेश नीति कैसी रही आपको ये बताना है।
ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करिए। तो ये शांति व सहयोग पर आधारित थी। भारत की जो विदेश नीति है वो शांति व सहयोग की भावना पर आधारित है, ठीक है। इसमें हिंसा, साम्राज्यवाद या उपनिवेशवाद का कोई स्थान ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत चीन युद्ध को सुलझाने के लिए कौन सा प्रस्ताव लाया गया था? काहिरा प्रस्ताव, ढाका प्रस्ताव, बेलग्रेड प्रस्ताव या फिर कोलंबो प्रस्ताव। भारत चीन युद्ध को सुलझाने के लिए इनमें से कौन सा प्रस्ताव लाया गया था, आपको ये बताना है। वीडियो को पास करिए और आंसर दीजिए मुझे, मेरे साथ साथ कमेंट करिएगा आंसर को। भारत चीन युद्ध को सुलझाने के लिए कौन सा प्रस्ताव लाया गया था? मुझे ये भी बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही दिए। तो भारत चीन युद्ध को सुलझाने के लिए जो प्रस्ताव लाया गया था वो था कोलंबो प्रस्ताव, ठीक है। भारत चीन युद्ध को सुलझाने के लिए कोलंबो प्रस्ताव लाया गया था और ये कब लाया गया था? उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ में ही चीन ने भारत पर आक्रमण भी किया था, ये तो आपको पता ही होगा। सिलेबस से रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो उस पर ऊपर मैंने वीडियो लेक्चर बनाया है और इसके एंड स्क्रीन पर मैं उसका लिंक दे दूंगी, तो आप लोग उस वीडियो को भी ज़ोर से देखिएगा ताकि आपको अपने ये सारे यूनिट्स की नॉलेज हो जाए कि आपको किन पे किन पे फोकस करना है, किन किन विषयों पर फोकस करना है, कौन कौन से फैक्ट्स को पढ़ना है। और सारे यूनिट ही इंपॉर्टेंट हैं। जो दसों यूनिट है वो आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो दसों यूनिट पे फोकस करिए, किसी एक यूनिट पे फोकस मत करिएगा, ये आपके लिए हानिकारक होगा। मैं बार बार कह रही हूँ, दसों यूनिट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किसी यूनिट से पाँच, किसी से दस, किसी से पंद्रह, किसी से कभी कभी बीस क्वेश्चन तक भी पूछता है पूछता है किसी किसी यूनिट से उठाकर। तो सारे यूनिट आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs मैं आपके हल करवा रही हूँ इस वीडियो के माध्यम से। और इसके अंतर्गत आपका जो टॉपिक है भारत के पड़ोसी देशों के साथ जो संबंध है, जो भारत ने पड़ोसी देशों के साथ नीति अपनाई है, उससे रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करवा रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, भारत दक्षिण एशिया में सकारात्मक समरूपता का अनुसरण कर रहा है, ये आपका कथन है। भारत को चीन पाकिस्तान एकजुटता द्वारा सामरिक रूप से निरोधित रखा जा रहा है, तो कथन है और असर्शन रीजन का है ये क्वेश्चन। ए और आर दोनों सत्य हैं और ये एक दूसरे की सही व्याख्या है। ए और आर दोनों सत्य है और सही व्याख्या नहीं कर रहे हैं। ए सत्य है परंतु आर असत्य है, ए असत्य है परंतु आर सत्य है। कथन है भारत दक्षिण एशिया में सकारात्मक समरूपता का अनुसरण कर रहा है, तो ये कथन तो सही है। क्यों? सकारात्मक समरूपता का ही अनुसरण कर रहा है ना भारत दक्षिण एशिया में। और जो इसका कारण है भारत को चीन पाकिस्तान एकजुटता द्वारा सामरिक रूप से निरोधित रखा जा रहा है, तो ये फैक्ट सही है। तो ए और आर दोनों फैक्ट सही हैं और ये एक दूसरे की सही व्याख्या भी कर रहे हैं। भारत को चीन पाकिस्तान एकजुटता द्वारा सामरिक रूप से निरोधित रखा जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन और रीजन का ही है। तो भारत और चीन ने 21वीं सदी में एक रचनात्मक एवं सहयोग के संबंध का मार्ग अपनाया था, ये कथन है। कारण है चीन ने पाकिस्तान की परमाणु परमाणु नीति का विरोध किया है। क्या ये दोनों फैक्ट सही हैं? देखिए तो ए आर दोनों सत्य है और ए बी की सही व्याख्या है। बी है ए और आर दोनों सत्य है परंतु सही व्याख्या नहीं है। सी है ए सत्य है परंतु आर असत्य है और डी है ए सत्य है परंतु आर, ए असत्य है परंतु आर सत्य है। तो देखिए भारत और चीन ने इक्कीसवीं सदी में एक रचनात्मक एवं सहयोग के संबंध का मार्ग अपनाया था, ये कथन सत्य है। लेकिन जो ये कारण बता रहा है कि चीन ने पाकिस्तान की परमाणु नीति का विरोध किया, तो ऐसा इसने कभी नहीं किया। चीन तो प्रत्यक्ष रूप से पाकिस्तान को सहयोग प्रदान करता है, तो ऐसा इसने कभी नहीं किया है। चीन एक तरह से पाकिस्तान को हमेशा सहयोग देता रहा है और भारत की के प्रति जो उसकी नीति है वो कूटनीति, एक तरह से समझ लीजिए कूटनीति कूटनीति खेल रहा है चीन। एक तरफ तो पाकिस्तान को सहयोग दे रहा है, दूसरी तरफ से भारत से ये मित्रता का दावा करता है चीन। ठीक है, मेरा ऐसा मानना है, आपका क्या मानना है आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, तो सीपेक, ये सीपेक है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, इसको भी समर्थन दे रहा है, इसके भी सहयोग, इसके भी निर्माण पर सहयोग कर रहा है चीन, सीधे सीधे पाकिस्तान को सहयोग कर रहा है और इस प्रकार से पाकिस्तान की परमाणु नीति का भी ये समर्थन करता रहा है चाइना और हमेशा से सहयोग करता रहा है पाकिस्तान को। तो सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत श्रीलंका समझौते का मुख्य प्रयोजन क्या था? तमिलों के विरुद्ध भारत का युद्ध, श्रीलंका का विभाजन करने का भारत का इरादा, सिंहली और तमिलों के बीच सजातीय विषयक संघर्ष समाप्त करना, तमिल मिलिटेंट ग्रुपों का वैधीकरण करना। इसका क्या उद्देश्य था, क्या प्रयोजन था, आपको ये बताना। ये क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि भारत श्रीलंका समझौते का मुख्य प्रयोजन क्या था। ऑप्शन को पढ़िए, धैर्य के साथ वीडियो को पॉज करिए और आंसर देने की कोशिश करिए। ठीक है, जो आपके आंसर है ये ऑप्शंस में ही छुपे रहते हैं। अगर आपने कभी भी इन फैक्ट्स को पढ़ा है तो आप इजीली इन, इनका आंसर दे सकते हैं। तो ये सिंहली और तमिलों के बीच सजातीय विषयक संघर्ष को समाप्त करने के लिए भारत और श्रीलंका के समझौते का मुख्य प्रयोजन क्या था? सिंहली और तमिलों के बीच सजातीय विषयक संघर्ष को समाप्त करना। ठीक है, और ये उन्नीस सौ सत्तासी में किया गया था, उनतीस जून उन्नीस सौ, सॉरी, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को ये समझौता किया गया था और इसका प्रयोजन था तमिली और सिंहली के बीच, सिंहलों, सिंहली और तमिलों के बीच सजातीय विषयक संघर्ष को समाप्त करना।
ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और इनके बीच जो सजाती संघर्ष था वो काफ़ी, ये मतलब इसकी कोई सीमा ही नहीं थी। तमिलों और सिंहलों की, सिंहली के बीच जो संघर्ष था उसकी कोई सीमा ही नहीं थी, ये पराकाष्ठा पे था, मतलब इनके बीच जो खूनी संघर्ष होता था, ये खूनी संघर्ष इतना तगड़ा था कि तमिलों को वहाँ से पलायन करना पड़ता था, क्योंकि ये जो सिंहली है वो तमिलों को वहाँ का निवासी नहीं मानते हैं, श्रीलंका का निवासी नहीं मानते हैं और इसी कारण इनके मध्य संघर्ष हो रहा था। तो तमिलों को एक तरह से वहाँ की, वहाँ के वैध नागरिक बनाने के लिए समझौता हुआ था और उन्हें मान्यता प्रदान करने के लिए समझौता किया गया था, जो कि उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? नीमराना वार्ता भारत चीन संबंधों के विषय में है, ओटावा वार्ता भारत पाकिस्तान संबंधों के विषय में है, संगरीला वार्ता भारत सिंगापुर संबंधों के विषय में है और रायसीना वार्ता भू राजनीति व भू अर्थव्यवस्था के विषय में भारत का फ्लैगशिप सम्मेलन है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, सारे फैक्ट्स को ध्यान से पढ़िए, तो कूट की सहायता से आपको आंसर देना है। तो ए में है पहला, दूसरा, तीसरा कथन सही है, बी में है दूसरा, तीसरा, चौथा कथन सही है, सी में है ए पहला और तीसरा कथन सही है और डी में है तीसरा और चौथा कथन सही है। देखिए इसमें से कौन से जो फैक्ट्स हैं वो सही हैं और कौन से फैक्ट्स गलत हैं, आपको गलत के बारे में बताना है। सबसे पहले तो फोकस किया करिए कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, इनमें से कौन सा कथन असत्य है। ठीक है, कौन सा कथन असत्य है आपको ये बताना है, सत्य नहीं असत्य कथन को बताना है। चाहे तो आप लोग वीडियो को पॉज कर लीजिए और क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करिए। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन के आंसर सही हो रहे हैं। ठीक है, आंसर है ऑप्शन सी, यानी जो ये पहला और तीसरा जो कथन है वो गलत है। नीमराना वार्ता भारत चीन के संबंधों के विषय में है और संगीला वार्ता भारत सिंगापुर संबंधों के विषय में ये गलत है। बाकी आपका दूसरा और चौथा जो ऑप्शन है, दूसरा और चौथा फैक्ट है वो बिल्कुल सही है। जो टापा वार्ता है वो भारत पाकिस्तान संबंधों के विषय में है और जो रायसीना डायलॉग है वो भू राजनीति तथा भू अर्थव्यवस्था के विषय में भारत का एक फ्लैगशिप सम्मेलन है। तो ऑप्शन एक और तीन यानी सी जो है, सी ऑप्शन वो सही है, यानी जो पहला कथन है और जो तीसरा कथन है वो गलत है। अभी क्यों गलत है इसके बारे में भी आप लोग जान लीजिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट वार्ता हुई थी वो भारत और चीन के मध्य नहीं हुई थी, बल्कि ये नीमराना वार्ता भारत और पाकिस्तान के मध्य हुई थी। ये एक तरह से ये अपारस्परिक सम्मेलन था, क्योंकि जो नीमराना वार्ता थी वो भार, ये भारत के जो राजस्थान में नीमराना नामक किले में हुआ था और इसके अंतर्गत एक ये उन, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे की अवधि में हुआ था, राजस्थान के नीमराणा किले में ये भारत और पाकिस्तान के मध्य एक वार्ता हुई थी, जो कि अपारस्परिक वार्ता थी, मतलब इसका कोई निर्धारित उद्देश्य नहीं था, लेकिन इसका उद्देश्य ये था कि ये भारत और पाकिस्तान के मध्य जो संबंध हैं और जो नाजुक दौर से गुजर रहे थे उनमें स्थिरता लाना, ठीक है। तो नीमराणा वार्ता जो थी वो भारत और चीन के मध्य न होकर भारत और पाकिस्तान के मध्य थी। अब जो तीसरा है कथन, संगरीला वार्ता भारत और सिंगापुर संबंधों के विषय में है, तो ये फैक्ट भी गलत है। क्यों गलत है? तो जो संगरीला वार्ता है वो एशिया और प्रशांत महासागरीय देशों के मध्य, इसमें कुल 28 देश शामिल हैं, उनके मध्य ये एक समझ लीजिए एक सुरक्षा संबंधी विषयों पर ये वार्ता होती है, संगरीला वार्ता, जो कि ये एशिया प्रशांत देश क्षेत्र के 28 देशों के मध्य ये वार्ता होती है। और इसके अंतर्गत ये एक थिंक टैंक है, स्ट्रेटजिक ये थिंक टैंक है, वो स्ट्रेटजिक डिफेंस थिंक टैंक है और ये ये वार्ता आयोजित करवाता है, जिसके अंतर्गत एशिया और प्रशांत महासागरीय क्षेत्र के 28 देश इस वार्ता में शामिल होते हैं। तो ये सिर्फ भारत और सिंगापुर के संबंधों के विषय में नहीं है, वरन ये ये एशिया प्रशांत महासागरीय क्षेत्र के 28 देशों के मध्य ये वार्ता होती है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन सी सही है कि पहला और तीसरा कथन गलत है। ठीक है, आप लोग क्वेश्चन को देखा करिए, कीवर्ड्स को देखा करिए कि क्या पूछ रहा है, सत्य कथन पूछ रहा है या असत्य कथन पूछ रहा है। अगर सत्य कथन पूछता तो दूसरा चौथा सही होता, ठीक है, आ, तो असत्य कथन पूछ रहा है तो पहला और तीसरा कथन गलत है, ठीक है, यानी सी ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के साथ भारत का मिलन वचनबद्धता की कल्पना में स्पष्ट अभिव्यक्ति किया गया था, यह किसने स्पष्ट रूप से बताया? इंदिरा गांधी ने, सरदार पटेल ने, महात्मा गांधी ने या फिर जवाहरलाल नेहरू ने? एशिया के साथ भारत का मिलन वचनबद्धता की कल्पना में स्पष्ट अभिव्यक्त किया गया था, यह किसने स्पष्ट रूप से बताया है? एशिया के साथ भारत का मिलन वचनबद्धता की कल्पना में स्पष्ट रूप से अभिव्यक्त किया गया है, तो ये बताया था स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत पाकिस्तान का के मध्य विवाद का विषय नहीं है? सियाचिन विवाद, सरकी विवाद, क्रॉस बॉर्डर आतंकवाद या दहाग्राम विवाद। ऑप्शन, ये ऑप्शन जो है सियाचिन विवाद, सरकीक विवाद, क्रॉस बॉर्डर आतंकवाद, ये जो है वो भारत और पाकिस्तान के मध्य तो है, लेकिन पूछ रहा है भारत पाकिस्तान के मध्य विवाद का विषय नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन जो है वो राइट आंसर है वो दहाग्राम विवाद। ये भारत और बांग्लादेश के मध्य विवादित विषय है, ठीक है, भारत और बांग्लादेश के मध्य जो विवादित विषय है वो दहाग्राम विवाद है।
तीन बीघा कॉरिडोर विवाद भी भारत और बांग्लादेश के मध्य विवाद का विषय है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत और पाकिस्तान के मध्य विवाद का विषय कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, क्योंकि जो दहाग्राम विवाद है वो भारत और बांग्लादेश के मध्य है। इसके अलावा तीन बीघा कॉरिडोर का मामला जो भी है वो भी भारत और बांग्लादेश के मध्य है। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्किप किए बिना लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और शेयर भी करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और नेपाल में ने संशोधित दोहरा करारोपण परिहार समझौता पर कब हस्ताक्षर किया था? आपके ऑप्शन है 2011, 2012, 2010 या फिर 2009। डी टी ए टी भी इसे बोलते हैं या फिर डी टी ए ए भी बोलते हैं, और ये संशोधित है यानी ये पहले भी हो चुका है। तो संशोधित दोहरा करारोपण परिहार समझौता कब हुआ था? ये 2011 में हुआ था। चूँकि ये संशोधित है यानी पहले भी हो चुका होगा, भारत और नेपाल के मध्य पहले भी ये समझौता हो गया होगा, हो चुका होगा। तो ये पहली बार जब हुआ था, भारत और नेपाल के मध्य जो समझौता पहली बार हुआ था वो उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था। ठीक है, तो ये संशोधित दोहरा करारोपण परिहार समझौता जो हुआ था संशोधित, वो 2011 में हुआ था, लेकिन मूल रूप से जो भारत और नेपाल के मध्य पहली बार समझौता हुआ था उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था। अब जो डी टी ए टी है और डी टी ए ए है, ये क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो ये है double taxation avoidance treaty. D T A T का फुल फॉर्म है, ये भी पूछ सकता है, ये फैक्ट भी पूछ सकता है। डी टी ए टी का क्या फुल फॉर्म है? तो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस ट्रीटी, और डी टी ए ए भी इसे बोलते हैं, तो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। तो ये फैक्ट्स भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग चाहें तो इसे नोट डाउन कर लीजिए, ये सारे फैक्ट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और मैं इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स को भी आपको बताती चलती हूँ अपने वीडियो लेक्चर के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत अरे सॉरी फ्रांस भारत में किस स्थान पर परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए सहमत हुआ? फ्रांस जो है वो भारत में किस स्थान पर परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने पर सहमत हुआ था? क्या कुडनकुलम में, क्या तारापुर में, क्या काकरापार में या फिर जैतापुरा में? देखिए जो ऑप्शन है तो डी ऑप्शन सही है। तो भारत में जो फ्रांस निवेश कर रहा है परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए, वो जैतापुरा में कर रहा है, और ये जैतापुरा कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। तो और ये फैक्ट भी कभी कभी पूछ सकता है कि भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये तारापुर में स्थापित किया गया था। तारापुर कहाँ है? तो तारापुर भी महाराष्ट्र में है। तारापुर भी कहाँ है? महाराष्ट्र में है। और ये भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र था। तो ये फैक्ट भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी कभी ये फैक्ट्स भी पूछ लिया जाता है। दूसरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ था, कहाँ स्थापित किया गया था? राजस्थान में रावतभाटा नामक स्थान पर। ठीक है, क्या आएगा? कर्नाटक में स्थापित किया गया है। जो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ये तमिलनाडु में स्थापित किया गया है। ये फैक्ट्स भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
काकरापार कहाँ ये, ये स्थापित किया गया है? तो काकरापार भारत के गुजरात में स्थापित किया गया है। तारापुर महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है सुमेलित करने के लिए कि एक तरफ परमाणु ऊर्जा संयंत्र दे देता है और दूसरी तरफ ये स्थापित राज्य कहाँ स्थापित किया गया है, तो ये पूछ लेता है, इसलिए मैं आपके सामने ये फैक्ट्स क्लियर कर रही हूँ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। तो जैतापुरा महाराष्ट्र में, इस क्वेश्चन का सही आंसर है जैतापुरा। काकरापार गुजरात में है परमाणु ऊर्जा संयंत्र। तारापुर भी महाराष्ट्र में है, जो भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र था। कुडनकुलम जो है वो तमिलनाडु में स्थापित किया गया है, ठीक है। कैगा नामक एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, ये एक्स्ट्रा फैक्ट मैं बता रही हूँ। कैगा नामक परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ है? आपके कर्नाटक में है। उत्तर प्रदेश में भी एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, उसका नाम है नरोड़ा। नरोरा नामक स्थान पे है नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र, ये उत्तर प्रदेश में है। तो ये सारे फैक्ट्स जो मैं आपको बता रही हूँ ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो इन्हें आप चाहें तो नोट डाउन करते हुए चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए सुमेलित वाला क्वेश्चन आ गया ना। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? फरक्का बांध भारत बांग्लादेश, 123 आणविक समझौता, देखिए मैंने बताया था 123 आणविक समझौता भारत अमेरिका, ये तो सुमेलित है ही। सीमा और शास्त्रीय समझौता भारत और श्रीलंका, शांति और मैत्री संधि 1950 भारत और अफगानिस्तान। तो इसमें से कौन से फैक्ट्स जो हैं वो सुमेलित नहीं है? तो जो फरक्का बांध है वो भारत और बांग्लादेश के मध्य, ये सही है। 123 आणविक समझौता जो हुआ था भारत अमेरिका के मध्य हुआ था, ये भी सही है, मैंने आगे ही आपको बताया है, ठीक है। ये दोनों फैक्ट्स तो आपको सही मिल गए। आप लोग एलिमिनेशन प्रोसेस को अपनाया करिए, आप लोग एलिमिनेट किया करिए ऑप्शंस को, तो आप आसानी से ईजिली से ईजिली सही आंसर पर पहुंच सकते हैं, सही ऑप्शन पे पहुंच सकते हैं। तो एलिमिनेट एलिमिनेशन प्रोसेस अपनाया करिए। अब जो सी सी है ऑप्शन सी और शास्त्रीय समझौता, क्या ये भारत और श्रीलंका के मध्य हुआ था? डी ऑप्शन है शांति व मैत्री संधि 1950 भारत अफगानिस्तान के मध्य हुआ था, तो यही फैक्ट आपका गलत है। शांति और मैत्री संधि 1950 में भारत और अफगानिस्तान के मध्य नहीं हुआ था, बल्कि ये नेपाल के मध्य हुआ था, ठीक है। तो सीमा सीमा और शांति समझौता भारत और श्रीलंका के मध्य हुआ था, तो ये तीन फैक्ट सही है। तीस जो चौथा फैक्ट है वही गलत है, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए एक क्वेश्चन में आपके कितने सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए, चार क्वेश्चन क्लियर हो गए ना, ठीक है। फरक्का बांध जो है वो भारत और बांग्लादेश के मध्य है, ये वार्ता है, समझौता है। 123 आणविक समझौता भारत अमेरिका के मध्य है। सीमा और शास्त्रीय समझौता भारत और श्रीलंका के मध्य है। तो एक क्वेश्चन में आपके कितने सारे क्वेश्चन के आंसर आपको मिल जा रहे हैं। और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? डी, ठीक है। जो सीमा और शास्त्रीय समझौता भारत और श्रीलंका के मध्य हुआ था वो उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, ठीक है। तो ये फैक्ट्स भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ये सारे फैक्ट्स जो हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और एक क्वेश्चन से आपके कितने सारे क्वेश्चन और कितने सारे डाउट्स क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। तो ये सब फैक्ट्स आप लोग चाहें तो नोट डाउन करते हुए चलिए और अंत तक वीडियो को ज़ोर से देखिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? 130 परमाणु समझौता, क्या इस समय मनमोहन सिंह थे प्रधानमंत्री? ताशकंद समझौता, क्या इस समय जवाहरलाल नेहरू थे प्रधानमंत्री भारत के? शिमला समझौता, क्या इस समय इंदिरा गांधी जी थी भारत की प्रधानमंत्री? पंचशील समझौता, क्या इस समय जवाहरलाल नेहरू जी थे भारत के प्रधानमंत्री? तो ये आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो जो ताशकंद समझौता था वो उस समय जवाहरलाल नेहरू जी नहीं थे। उन्नीस सौ छियासठ में आप लोग गौर करिए, दिमाग पे जोर डालिए कि उन्नीस सौ छियासठ में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, आप लोग सही आंसर पे पहुंच जाएंगे। तो सही आंसर है ताशकंद समझौता। समझौता था उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री और उस समय रूस के सहयोग से समझौता हुआ था भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद। 1965 में इस युद्ध के बाद ताशकंद समझौता हुआ था रूस के ताशकंद नामक स्थान पर। उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे श्री लाल बहादुर शास्त्री। तो ये फैक्ट गलत है। शिमला समझौता इंदिरा गांधी के समय हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है, ये फैक्ट्स भी नोट करते जाइए। और पंचशील समझौता ये भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ था, सॉरी भारत और चीन के मध्य हुआ था। उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है भारतीय संसद पर आतंकी हमला, क्या ये 2001 में हुआ था? वाजपेयी की बस कूटनीति, क्या ये 2000 में हुई थी? सार्क की स्थापना 1985 में हुई थी। भारत और अमेरिका परमाणु समझौता क्या 2008 में हुआ था? देखिए क्वेश्चन के आंसर के बारे में सोचिए। अगर ये सारे फैक्ट्स आपने पढ़े होंगे तो आप इजीली इसका आंसर दे सकते हैं। सार्क की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई थी, ये तो सही है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है बी, वाजपेयी की बस कूटनीति 2000 में नहीं हुई थी, बल्कि ये उन्नीस सौ निन्यानवे में ये नीति अपनाई गई थी। बस कूटनीति है फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे में ये अपनाई गई थी। इसे बस कूटनीति क्यों कहा जाता है? क्योंकि स्वर्गीय प्रधानमंत्री स्वर्गीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने भारत और पाकिस्तान के मध्य मित्रता के संबंधों को बढ़ावा देने हेतु लाहौर से दिल्ली के मध्य बस सेवा प्रारंभ की थी फरवरी 1999 में, जिसका एकमात्र उद्देश्य क्या था? भारत और पाकिस्तान के मध्य संबंधों को प्रगाढ़ करना, मित्रता के संबंधों को स्थापित करना, इसका मेन उद्देश्य यही था। अब देखिए अन्य फैक्ट्स, अन्य ऑप्शन पे भी ध्यान दे देते हैं। तो भारतीय संसद पर आतंकी हमला कब हुआ था? 2001 में, दिसंबर 2001 में भारतीय संसद पर आतंकी हमला हुआ था।
तो ये फैक्ट सही है। सार्क की स्थापना कब हुई थी? 1985 में हुई थी। कहाँ हुई थी? बांग्लादेश की राजधानी ढाका में इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। और वर्तमान में सार्क के सदस्य देशों की संख्या क्या है? आठ है। कितनी है? आठ है। आठवां जो सदस्य देश है वो अफगानिस्तान है। भारत, जो डी ऑप्शन है, भारत और अमेरिका परमाणु समझौता 2008 में लागू हुआ था, लेकिन इस पर हस्ताक्षर कब हुए थे? 2005 में, जिसके अंतर्गत 123 परमाणु समझौते किए गए थे भारत और अमेरिका के मध्य, और इन पर सहमति स्थापित की गई थी। ये लागू कब हुआ था? 2008 में, जबकि जबकि इस पर हस्ताक्षर 2005 में हो गए थे और इस समय भारत के प्रधानमंत्री थे श्री मनमोहन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए देशों में से किसने भारत के साथ युद्ध न करने की संधि का प्रस्ताव किया था? आपके ऑप्शन है रूस, चीन, पाकिस्तान और अमेरिका। नीचे दिए गए देशों में से किसने भारत के साथ युद्ध नहीं करने की संधि का प्रस्ताव किया था? यानी इसने कहा था कि वह भारत के साथ कभी युद्ध नहीं करेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी, पाकिस्तान। पाकिस्तान ने सन 2003 में भारत के साथ युद्ध न करने की संधि पर हस्ताक्षर किया था, लेकिन पाकिस्तान कभी भी इस संधि पर खरा नहीं उतरा। पाकिस्तान हमेशा से ही भारत पर आक्रमण, छद्म आक्रमण करता रहता है, आतंकवादी गतिविधियां करता रहता है, जिसका प्रत्यक्ष उदाहरण वर्तमान समय भी है कि इस संकट के दौर में भी पाकिस्तान अपनी ये ना ये इस हरकत से बाज नहीं आ रहा है। भारत पर लगातार छद्म आतंकवादी हमले करवा करवाता रहता है पाकिस्तान, और वो कभी भी इस संधि पर खरा नहीं उतरा है। ठीक है, पाकिस्तान इसका ऑप्शन सही है। 2003 में पाकिस्तान ने भारत के साथ युद्ध कभी न करने की संधि का प्रस्ताव किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैंड्स ऑफ श्रीलंका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? हैंड्स ऑफ श्रीलंका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? आपके ऑप्शन है पीवी नरसिम्हा राव, इंद्र कुमार गुजराल, इंदिरा गांधी और जवाहरलाल नेहरू। ये सारे क्वेश्चन आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा। और ये क्वेश्चन आपको पस, ये ये वीडियो आपको अगर अच्छा लग रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिएगा ताकि आपकी तरह अन्य नीडफुल स्टूडेंट्स भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। तो इसका सही आंसर है सी, इंदिरा गांधी। है, किस देश की संसद के ब्लॉक का नाम अटल ब्लॉक रखा गया है? किस देश की संसद का नाम के ब्लॉक का नाम अटल ब्लॉक रखा गया है? क्या ये भारत है, क्या ये श्रीलंका है, क्या ये अफगानिस्तान है, क्या ये पाकिस्तान है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सी, पाकिस्तान, स अब सॉरी स अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान देश की संसद के ब्लॉक का नाम अटल ब्लॉक रखा गया है। इसका सही आंसर है अफगानिस्तान। ठीक है, बात और बताना चाहूँगी कि इस वीडियो पे, इस वीडियो की स्क्रीन पे एक आई बटन है, एक गोल घेरे में आई बटन है, उस पर आप लोग क्लिक करिएगा तो मेरे चैनल के अन्य महत्वपूर्ण वीडियो तक आप उस आई बटन पे क्लिक करके पहुंच सकते हैं। मेरे चैनल पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर्स बने हैं जिन्हें आपको देखना अपने एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आई बटन पे क्लिक करके आप लोग उन वीडियोस को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कच्चा तीबू द्वीप श्रीलंका को किस प्रधानमंत्री ने सौंपा सौंपा था? कच्चा तीबू द्वीप श्रीलंका को किस प्रधानमंत्री ने सौंपा था? आपके ऑप्शन है ए नेहरू, बी राजीव गांधी, स इंदिरा गांधी और द लाल बहादुर शास्त्री। कच्चा तीबू द्वीप श्रीलंका को किस प्रधानमंत्री ने सौंपा था? तो ये इंदिरा गांधी जी ने सौंपा था। कच्चा तीबू द्वीप श्रीलंका को इंदिरा गांधी जी ने सौंपा था। ये सारे जो क्वेश्चन हैं आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, तो किसी भी क्वेश्चन को हल्के में मत लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापी गैस पाइपलाइन परियोजना में शामिल नहीं है तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान और भारत। तापी गैस पाइपलाइन परियोजना में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। ये सारे फैक्ट्स जो हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। आपके ऑप्शन है तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, भारत। तो तापी गैस पाइपलाइन परियोजना में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? आपको इस क्वेश्चन का जवाब देना है। आंसर है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है C Iran. Iran Tapi gas pipeline परियोजना में शामिल नहीं है। तो अब सवाल उठता है कि कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं? तो टी ए पी आई इसका तापी है, तापी नाम है। तो टी से तुर्कमेनिस्तान है, ए से अफगानिस्तान है, पी से पाकिस्तान है जो कि ऑप्शन में नहीं है, और आई से इंडिया है। टी ए पी आई, तो ये चारों देश जो हैं वो तापी गैस पाइपलाइन परियोजना में शामिल हैं। टी से तुर्कमेनिस्तान, ए से अफगानिस्तान, पी से पाकिस्तान और I for India यानी भारत। तापी गैस पाइपलाइन परियोजना में तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत शामिल हैं। ठीक है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आप लोग ये इसे रिवाइज ज़रूर से करिएगा इस वीडियो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत द्वारा ऑपरेशन मेघदूत कहाँ पर चलाया गया था? भारत द्वारा ऑपरेशन मेघदूत कहाँ पर चलाया गया था? किसी को अगर मेरी स्पीड बहुत तेज़ लग रही है तो आप लोग वीडियो की स्पीड को धीमा करके भी देख सकते हैं। रेजोल्यूशन 240 या 360 पर लगाकर देख लीजिएगा। तो जो भारत द्वारा ऑपरेशन मेघदूत था वो सियाचिन ग्लेशियर में चलाया गया था। भारत द्वारा ऑपरेशन मेघदूत को सियाचिन ग्लेशियर में चलाया गया था। ठीक है, सियाचिन ग्लेशियर है वो दुनिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित युद्ध क्षेत्र है और यहीं पर भारत द्वारा ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था। ठीक है, सियाचिन ग्लेशियर भारत का, सॉरी, दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है, जो कि काराकोरम श्रेणी में है, हिमालय के काराकोरम श्रेणी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालाबाग, कालाबाग बांध परियोजना किस नदी, नदी पर निर्माणाधीन है? आपके ऑप्शन है ए झेलम, बी सिंधु, सी रावी और डी चिनाब। कालाबाग बांध परियोजना किस नदी पर निर्माणाधीन है? आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। क्या यह झेलम है, क्या ये सिंधु है, क्या ये रावी है या फिर ये चिनाब है? तो ये सिंधु नदी है जिस पर कालाबाग बांध परियोजना। का सही आंसर है बी सिंधु। कालाबाग, कालाबाग बांध परियोजना सिंधु नदी पर निर्माणाधीन है। आप तो जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान के मध्य जो नहरी पानी समझौता हुआ था 1960 में हुआ था। मैंने इस वीडियो के प्रारंभ में ही आपको बताया है, जिसके अंतर्गत छह नदियों के नियंत्रण क्षेत्र को निर्धारित किया गया था विश्व बैंक के सहयोग से। जो पूर्वी सिंधु की पूर्वी नदियाँ थीं उनका जो नियंत्रण का क्षेत्र था वो भारत को सौंपा गया था और जो सिंधु क्षेत्र की जो पश्चिमी नदियाँ थी, पश्चिमी वाहिनी नदियाँ थीं, उनका नियंत्रण पाकिस्तान को सौंपा गया था। तो ये, ये समझौता हुआ था, नहरी पानी समझौता का किसके, ये विश्व बैंक की सहायता से भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ था। ठीक है, <clears throat> जो पाकि भारत की जो नदियाँ सौंपी गई थी वो कौन कौन सी थी आप लोग कमेंट करके बताइएगा, मैंने पहले ही बताया। और जो पाकिस्तान को सौंपी गई थी नदियाँ वो कौन कौन सी थी आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, मैंने इस वीडियो के प्रारंभ में ही बताया है, तो कमेंट ज़रूर से करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना किन दो देशों के बीच विवाद का कारण है? क्या ये भारत और बांग्लादेश के मध्य है, क्या ये भारत पाकिस्तान के मध्य है, क्या ये भारत श्रीलंका के मध्य है या फिर ये भारत चीन के मध्य है? तुलबुल परियोजना किन देशों के बीच विवाद का कारण है? तो इसका सही आंसर है भारत और पाकिस्तान के मध्य। तुलबुल परियोजना जो है वो भारत और पाकिस्तान के मध्य विवाद का कारण है। क्यों विवाद का कारण है आप लोग जानते हैं, तो इस फैक्ट को जरूर से कमेंट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह देश दो चट्टानों के बीच खिले हुए फूल के समान है, किस देश की ओर संकेत किया गया है? यह देश दो चट्टानों के बीच खिले हुए फूल के समान है, यह किस देश की ओर संकेत किया गया है? आपके ऑप्शन है अ भूटान, ब नेपाल, स बांग्लादेश और द भारत। क्वेश्चन का आंसर सोचिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ब नेपाल। ये भारत सॉरी नेपाल देश की ओर संकेत करता है ये क्वेश्चन कि यह देश दो चट्टानों के बीच खिले हुए फूल के समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the making of India's foreign Indian foreign policy नामक पुस्तक किसने लिखी है? आपके ऑप्शन है लॉर्ड वेवेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, जे बंदोपाध्याय और चौथा सरदार पटेल। या the making of India Indian foreign policy नामक पुस्तक किसने लिखी है?
The making of Indian foreign policy. तो ये लिखी है जे बंदोपाध्याय ने। ये पुस्तक है जे बंदोपाध्याय की the making of Indian foreign policy. और ये बुक जो है वो बहुत अच्छी बुक है, आप लोग चाहें तो इसे लेकर पढ़ सकते हैं, लाइब्रेरी अटेंड कर सकते हैं और ये बुक पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान प्लस थ्री में शामिल है? आपके ऑप्शन है चीन, भारत, जापान, चीन, दक्षिण कोरिया, रूस, चीन, रूस, जापान और चीन, जापान, दक्षिण कोरिया। कौन से देश एशियान प्लस थ्री में शामिल हैं? आपको ये बताना है। आसियान प्लस थ्री में शामिल देश हैं चीन, जापान, दक्षिण कोरिया। आसियान प्लस थ्री में शामिल देश हैं चीन, जापान, दक्षिण कोरिया। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ठीक है, देखिए ये आसियान प्लस थ्री नामक संगठन कब अस्तित्व में आया था? तो ये अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ सत्तानवे में। आसियान प्लस थ्री नामक संगठन उन्नीस सौ सत्तानवे में अस्तित्व में आया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत सी सारी परीक्षाओं में ये क्वेश्चन पूछा गया है। और इसमें जो देश शामिल है वो है चीन, जापान और दक्षिण कोरिया। तो इसे ये आप कोजाची से नामक ट्रिक से, एक ट्रिक के माध्यम से भी याद रख सकते हैं। कोजाची ट्रिक से, दक्षिण का कोचाची तो दक्षिण कोरिया हो गया, जा से जापान हो गया और ची से चीन हो गया। और ये कब अस्तित्व में आया था? उन्नीस सौ सत्तानवे में। आसियान प्लस थ्री नामक संगठन अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो ये सारे क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन के आंसर सही हो रहे हैं। वीडियो लेक्चर पसंद आ रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। देखिए ये सारे वीडियो बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगती है। सारे फैक्ट्स और सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी आगामी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने पड़ोसी देशों के प्रति भारत की नीति का अपारस्परिकता का सिद्धांत किस विचार का प्रतिपादन करता है? देशों के प्रति भारत की नीति का अपारस्परिकता का सिद्धांत किस बात का विचार करता है? आपके ऑप्शन है ए, पड़ोसी देशों के प्रति नायकत्व की योजना, पड़ोसी देशों को अनुशासित करना, दक्षिण एशियाई संदर्भ में गुटनिरपेक्ष नीति का रुख, और डी ऑप्शन पड़ोसी देशों के साथ पारस्परिकता के बिना संबंध की सुधारने का प्रयत्न। अपने पड़ोसी देशों के प्रति भारत की नीति का अपारस्परिकता का सिद्धांत किस बात का विचार करता है? आपको ये क्वेश्चन का आंसर देना है। क्वेश्चन का आंसर है अपने पड़ोसी देशों के प्रति भारत की नीति का अपारस्परिकता का सिद्धांत किस बात का विचार करता है?
वीडियो को पॉज कर लीजिए और कमेंट करिए आंसर को मेरे साथ साथ। वीडियो को पॉज करके आप लोग क्वेश्चन का आंसर सर्च करने की कोशिश किया करिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी, पड़ोसी देशों के साथ पारस्परिकता के बिना संबंध को सुधारने का प्रयत्न है इस सिद्धांत का उद्देश्य। भारत की नीति जो है अपारस्परिकता का सिद्धांत, वो इस बात पर विचार करता है कि पड़ोसी देशों के साथ पारस्परिकता के बिना संबंध को सुधारने का प्रयत्न किया जाए और इस नीति का प्रतिपादन किया था, किया गया था सन उन्नीस सौ छियानवे में। तो ये सारे फैक्ट्स जो हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा वो इन सारे फैक्ट्स को जान भी जाएगा और इन पर अमल करके वो अपने एग्ज़ाम को क्रैक करने में आगे बढ़ेगा। ठीक है, तो जेआरएफ क्लियर करना है तो आपको हाई मेरिट लानी होगी और हाई मेरिट लाने के लिए आपको Political Science का जो सिलेबस है, जो दसों यूनिट है, उन सभी पे फोकस करना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न को सही कालाक्रम, कालानुक्रम में रखिए। बांग्लादेश स्वतंत्रता युद्ध, कारगिल युद्ध, राजीव जयवर्धन, जयवर्धन समझौता और चीन द्वारा भारत पर आक्रमण। अगर आप लोग इनके सन को जानते होंगे तो आप लोग ईजिली इन्हें सही कालानुक्रम पर, ये सही कालानुक्रम पर बैठा सकते। तो देखिए ये, ये कब हुआ था, ये सारी घटनाएं किस सन में घटित हुई थी, तो इस पे देखिए। बांग्लादेश स्वतंत्रता युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। कारगिल युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। राजीव जयवर्धन समझौता जो हुआ था वो उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। ठीक है, और ये उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था राजीव जयवर्धन समझौता। चीन द्वारा भारत पर आक्रमण कब किया गया था? उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। तो इस हिसाब से आप लोग सही कालानुक्रम, कालानुक्रम में आप लोग बैठा सकते हैं। तो सबसे पहले क्या कौन सी घटना हुई थी? चीन द्वारा भारत पर आक्रमण। तो सबसे पहले कौन सा ऑप्शन, सबसे पहले कौन सी घटना हुई थी? तो चौथा। ठीक है, फिर बांग्लादेश स्वतंत्रता युद्ध हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में, तो फिर आ जाएगा दूसरा। फिर क्या हुआ था? राजीव जयवर्धन समझौता हुआ था, तो आ जाएगा तीसरा। फिर क्या हुआ था सबसे अंत में? कारगिल युद्ध, जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, तो आ जाएगा दूसरा, सॉरी। तो चार एक तीन दो, ठीक है, मैंने पहले दो बोल दिया था, तो चार एक तीन दो ये, आ, ये जो है ये सही क्रम है। पहले चीन द्वारा भारत पर आक्रमण, फिर बांग्लादेश स्वतंत्रता युद्ध, फिर राजीव जयवर्धन समझौता, फिर कारगिल युद्ध। आप लोग चाहें तो इन्हें नोट डाउन कर सकते हैं कि ये समझौता, ये सब सारी घटनाएं कब हुई थी। अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि एक्ट ईस्ट पॉलिसी का संबंध भारत के किस प्रधानमंत्री से रहा है? एक्ट ईस्ट पॉलिसी का संबंध भारत के किस प्रधानमंत्री के साथ रहा है? देखिए वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, आप लोग वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते हैं।
तो आप लोग ज़रूर से देखा करिए क्योंकि इन वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगती है और ये वीडियो जो है आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है बी, नरेंद्र मोदी। तो इनका संबंध नरेंद्र मोदी से है और ये पॉलिसी कब अपनाई गई थी भारत के द्वारा? 2014 में। एक्ट ईस्ट पॉलिसी को अपनाया गया था भारत द्वारा 2014 में और इस समय भारत के प्रधानमंत्री थे श्री नरेंद्र मोदी जी। तो ये सारे फैक्ट्स जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जो लास्ट, जिसने भी लास्ट तक इस वीडियो को देखा वो अपने एग्ज़ाम को सक्सेसफुली क्रैक करने में की ओर आगे बढ़ रहा है। और लोग इसे लुक ईस्ट पॉलिसी भी कहा जाता है, इसे लुक ईस्ट पॉलिसी भी कहा जाता है, ठीक है। और सबसे पहले इसके ऊपर ध्यान दिया गया था उन्नीस सौ बानवे में और इसी को आगे बढ़ाया गया नरेंद्र मोदी जी द्वारा उन 2014 में, ठीक है। इसको लुक ईस्ट पॉलिसी का ही एक सुधारा हुआ रूप, एक सब, एक आप कह सकते हैं संबंधित रूप है एक्ट ईस्ट पॉलिसी और इसे आगे बढ़ाया गया था नरेंद्र मोदी जी द्वारा 2014 में और ये लुक ईस्ट पॉलिसी का ही एक तरह से संशोधित या परिवर्धित रूप है, जिसके अंतर्गत भारत द्वारा नई नीतियाँ, नए सिद्धांत को अपनाया गया और नई चुनौतियों का सामना करने के लिए और पड़ोसी, अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध को सुधारने के क्रम में इसे आगे बढ़ाया गया, इस पॉलिसी को अपनाया गया भारत के द्वारा, जो कि पूर्व की ओर जो भारत के पड़ोसी देश हैं उनके साथ ये समझौता, ये सिद्धांत अपनाया गया उनके साथ संबंधों को सुधारने के लिए। तो ये था आपका वीडियो लेक्चर। तो ये था आज का वीडियो लेक्चर। ये वीडियो लेक्चर आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा। आपके सुझाव मुझे बहुत पसंद आते हैं जब आप लोग सुझाव देते हैं। इसे अधिक से अधिक लाइक कर दीजिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा क्योंकि शेयर करने से, आपके द्वारा शेयर करने से ये वीडियो अधिक से अधिक नीडफुल स्टूडेंट्स तक पहुँच सकता है। वीडियो को अंत तक ज़रूर से देखिएगा और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो please subscribe the channel and hit the bell icon ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसी तरह के अन्य यूज़फुल वीडियो के साथ आपके सामने फिर से प्रस्तुत होंगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye, take care.